Hello friends, welcome to AD helpline. आज के वीडियो में मैं आप लोगों को अनबॉक्स करके दिखाऊंगा पिजन कंपनी की तरफ से एक LED लाइट। इसका नाम है pigeon radiance LED torch. ये टू इन वन है, इसे desk light की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और टॉर्च की तरह भी। ये रेडियंस LED Torch तीन कलर में आता है, येलो, ग्रीन और रेड। मैंने रेड कलर का परचेज़ किया था। यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो की फीचर्स है वो है charging indicator and easy to use and portable. और यहाँ पे इसका एमआरपी दिया हुआ है 595, लेकिन ऑनलाइन इसका प्राइस बहुत कम है। आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वहाँ से चेक कर सकते हैं इसका प्राइस। चलिए मैं इसे अनबॉक्स कर लेता हूँ। ये बाहर का जो पैकेट है इसके अंदर ये प्लास्टिक में रैप किया रहता है।
आप देख सकते हैं ये है वो टॉर्च, और यहाँ पे ये है चार्जिंग इंडिकेटर। जब आप इसे प्लग इन करेंगे तब ये रेड कलर का एलईडी ऑन रहेगा। और यहाँ पे एक स्लाइडिंग स्विच दिया हुआ है जिसे सामने पुश करने से ये टॉर्च ऑन हो जाता है, और जब इसे मिडिल में रखते हैं तो ये ऑफ होता है, और जब इसे पीछे ऐसे पुश करते हैं तो ये desk light जो है वो ऑन हो जाता है। और इसमें प्लग इन करने के लिए नॉर्मल स्लाइडिंग सा एक ऐसा दिया हुआ है, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अब मैं अब आप लोगों को इसका जो लाइट है वो दिखाता हूँ, इसलिए मुझे मेरा रूम का लाइट ऑफ करना पड़ेगा।
मैंने रूम का लाइट ऑफ कर दिया है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये टॉर्च का जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छा है। अगर आप 400 रुपीज़ के अंडर एक कॉम्पैक्ट Emergency लाइट लेना चाहते हैं तो ये बेस्ट है। आप देख आप देखिए इसका जो desk light है उसका क्वालिटी, ये तो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है, टॉर्च से भी ज़्यादा। इसके मदद से आप किसी भी काम कर सकते हैं जब लोड शेडिंग होता है तब। इसका परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। ये लाइट का जो बॉक्स था उसके ऊपर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है और स्पेसिफिकेशंस भी दिया हुआ है, आप इसे वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इसमें से एक है, पहले बार इस्तेमाल करने से पहले 12 से 15 घंटे तक चार्ज कीजिए इनिशियली उसके पहले।
इस टॉर्च के जो बॉक्स था उसमें ये एक वारंटी कार्ड टाइप का कुछ आया था। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, इसका जो मेन पार्ट है उसका डिस्क्रिप्शन है, और यहाँ पे है इसका वारंटी कार्ड।
ये अब मैं इसका जो चार्जिंग का ऑप्शन है वो इसे आपको बोर्ड में लगा के दिखाता हूँ। देखिए आप इसे इस तरह से नॉर्मल जो बोर्ड है स्विच बोर्ड, वहाँ पे ऐसे इसे कनेक्ट कर सकते हैं। और जब ये चार्जिंग में रहेगा तो ये लाल एलईडी जलता रहेगा, लेकिन इसमें फुल चार्जिंग का कोई इंडिकेटर नहीं है। ये आपको अंदाज से दो तीन घंटे हर रोज़ चार्ज करना पड़ेगा अगर रेगुलर यूज़ में है तो। और एक दिन अगर दो तीन घंटे चार्ज कर देते हैं तो ये आराम से दो तीन दिन चल जाएगा।
जब आप लोग इसे desk light की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे ऐसे स्टैंड कर सकते हैं। जो टॉर्च का साइड है वो नीचे रखने से ये स्टैंड की तरह रहेगा ऐसे, और इसके सामने आप थोड़ा बहुत काम कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।